दोस्त इंसान का कद नहीं, इंसान का काम बड़ा होना चाहिए और ये बात बखुबी इंप्लिमेंट होती है आर्ती डोगरा जी के उपर एक 3.3 फिट की महिला अपना एक अतक परियास करकर जब एक IAS उफिसर बनती है तो समाज के एक ऐसे ताने बाने को तोड़कर वो बाहर निकलती है जिसको किसी ने सोचा भी नहीं होगा आप लोग सोचो आज कीट में जड़ासा इंसान जो है वो अगर काला हो जाए या फिर उसकी किसी बोड़ी के पार्ट में थोड़ी सी प्रोड़म हो जाए तो कितनी प्रोड़म उसको साइटे में देखने को मुलती है कैसे कैसे उसके जो है मजाक उड़ाय जाते है पर लेकिन आरती डोगरा के सामने बहुत सारी समझ्चा है पर लेकिन ये कभी उस समझ्चा के सामने रुके नहीं आप लोग को बता दो कि एक inspirational figure है आज की डेट में अगर आप लोग चाते हैं कि आप लोग आये से बने और आप लोग की live में बहुत सारी problem आ रही है तो ये one of the best inspiration आप लोगे लिए हो सकती है कि इतनी सारी समझ्चा आने के बाद भी ये हर एक इस important personality से मिल चुकी है देश के अंदर जिससे मिलने का लोगों का सपना होता है जैसे प्रिजडेंट, प्राइमिस्टर, इवन एपीज अब्दुलकाम सर्जी के साथ भी इनके भेट हो चुकी है और वो सारा इसलिए नहीं कि ये IS बन गई आई-ए-स बनने के बाद में जो काम इनके द्वारा किये गए है वो सरहानिये हैं आप लोग ये सोचते हैं कि बस एक बार आई-ए-स ओफिसर बन जाए उसके बाद में बस काम कदा वहां से काम रियलिटी में सुरू होता है इनके द्वारा चार किलोमेटर लंबी एक लाइन लगाए गई इनसानों की जो की स्टार्टिंग में आप लोगों ने वीडियो देखी और उससे लोगों को अवेर कराया गया जहां पर अजमेर के अंदर में वोटिंग जो रेशो था वो काफी कम था लोग काफी कम वोट डालने जाते थे इसने लोगों को इंस्पायर किया एक हुमें चैन बना कर जिसकी वेसे लोगों ने वोट डालने स्टार्ट गिया इसी के साथ में स्वच भारत मिस्टन को लेकर इनकी जो मुहीम थी उसके लिए भी काफी सारी इनकी सरहना के गई क्योंकि अकसर लोग जो हैं जानते तो हैं कि ये चीजे हैं पर लेकिन रियल्टी में उसको इंप्लिमेट नहीं कर पाते हैं आप लोग ने देखा होगा पुराने टाइम पे कई बार ये बाते बोलते थे कि सोचालने है घर में और उसको यूज नहीं करेंगे, बाहर जाएंगे, एक आदत रहती है इनसान की, तो इन्होंने उस पर्टिकुलर आदत को भी जुदारा, दोस्तों अगर बात करूए इनकी जनम के बारे में, तो उत्राखन के दहरादूर में इनका जनम हुआ, 3.5 फिट इनकी लंबाई, और इनकी फा पहले तो माबाप प्रेसाद लेते हैं कि यार बच्चा कैसा हो गया, तो बच्चों को लेकर काफी टेंशन मा जाते हैं कही सारे माबाप, तो सबसे बड़ी बात तो इनके जो मदरों फादर हैं, उनके द्वारा भी को यहसी अपने मन में भावना नहीं लाएगी, तो उसक इनके द्वारा जब स्कूल में एक एडमिसन लिया गया सामान्य स्कूल में, तो हाँ पर भी इनकी काफी अच्छी परफोर्मेंस रही, जबकि डोक्टर ने मना किया था कि सामान्य स्कूल में यह नहीं जा पाएंगी, सामान्य स्कूल तो छोड़ो, देश के एक बहुत ही जो कोलीज है, दिली विज्विधाल का लेडी स्रीराम कोलीज से इनके दोरा अर्थ सास्तर में इसना तक पराप्त की गई, चलो, डोक्टर ने बोला था कि सामान्य स्कूल में नहीं जा पाएंगी, उसको फिर से इनके दोरा फेल किया गया, जब इनके दोरा पहले ही अटे आप लोग जिंदगी में बहुत सारी प्रेसानी हर एक इंसान के सामने आती है पर लेकिन उन प्रेसानियों के साथ में आप लोग किस तरीके से डेल करते हो रियलेटी में उसी को आप लोग जिंदगी बोलते हो तो यह काफी बड़ी inspiration आप लोग इहाँ पर बोल सकते हैं, और इनका अकेला ऐसा लोता उधान नहीं है, आप लोग एक और ऐसी personality को जानते हैं, जिनका नाम है एरा सिंगल, उनके द्वारा तो first rank लेकर आया गया, जान रहे होना आप लोग उनका नाम भी, बताएं किस year में उ स्ट्रेंग लेकर आया गया, तो आप लोग समझ सकते हैं, उनके द्वारा सुप्रीम कोट का केस तक लड़ा गया, बोड़ी में जो भी प्रोलम थी उसको लेकर जिसके चलते उनको पोश्ट नहीं मिल पा रही थी, तो उसके साथ में इंसान पढ़ भी रहे, तो यह होती है वास्ता में किसी काम को लेकर ललक और जिस इंसान के मन में एक ऐसी ललक जग गई, यार उस इंसान को कोई रोक पाएगा, क्या आप लोग को सोचे, तो अपने काम के लिए एक ऐसी ललक पैदा करो अपने अंदर, ताकि आप लोग का रास्ता कोई रोक ही नहीं सके, और आपर काफी सारे ऐसी important scheme implement कर रही है जो कि society में ground level पर लोगों को फाइदा पहुचा रही है जिसके चलते इनको काफी जदे अप्रिशेट के जा रहा है हर एक फिल्ब में आप लोग उसको जीदिन अचीव कर लोगे ना तो आप लोग के अंदर जो खुसी होगी उसका कोई और सानी नहीं है किसी और चीज के साथ में compare नहीं कर सकते आप लोग तर जिंदगी में गोल बना कर उसके पिछे लग जाए अपने टाइम को ऐसी उटिलाइज करो ऐसा लग कि जिंदगी प्रोलम है जिंदगी का दूसरा नाम ही प्रोलम है और उसी को डील करकर आप लोगों को आगे बढ़ना है इस तरीके से हमेशा आपने आपको एक सही डिवेस्तन में लगाते हो आगे बढ़ो I hope कि आप लोग सही मुकाम पर कोचों के जो आप लोगों ने डिस इस वीडियो में जो कि आप लोगों का होगा दाइन दूने इस विफर का डिसकसन अच्छे से इंजोई किजिए और ध्यान रखे ओके